नमस्कार दोस्तों, तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है उन लोगों के लिए जो अपना एक नया डेयरी फार्म स्टार्ट करने वाले हैं या करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि एक buffalo पे प्रतिदिन का कितना खर्च आता है, उस पे कितना हमें हरा चारा देना चाहिए, कितना सूखा चारा वो उसको चाहिए, कितना हमको दाना मिश्रण देना चाहिए, ये सभी calculation और साथ ही में कि कितना calcium पे, कितना मिनरल्स पे, कितना मेडिसिन वगैरह पे उस पर खर्च आ जाता है प्रतिदिन का। और मान लीजिए कोई buffalo 14 लीटर या 15 लीटर प्रतिदिन का दूध दे रही है पिक यील्ड में, यानी कि सर्वाधिक दूध उसका 14 या 15 लीटर है, तो उसका एवरेज milk पूरे lactation का क्या होगा, वो कैसे निकालें, वो आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। उसका थंब रूल क्या होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये वीडियो स्किप किए बगैर लास्ट तक ज़रूर देखें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही काम की वीडियो आपके लिए होने वाली है। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और सबसे पहले जो buffalo को लेके हम ये calculation पूरी करने वाले हैं उसकी डिटेल्स थोड़ी सी जान ले। तो यहाँ पे मैंने 14 लीटर प्रतिदिन दूध देने वाली एक भैंस की calculation की है और उसका रेट जो है, अगर आपको ऐसी 14 लीटर प्रतिदिन यानी कि एक टाइम का 7 लीटर वाली भैंस चाहिए तो 1,20,000 के आसपास की रेट में आसानी से जो है वो आपको मिल जाएगी। दोस्तों यहाँ पे मैंने कम दूध वाली यानी कि 5 लीटर पर टाइम यानी कि 10 लीटर प्रतिदिन वाली या फिर जो है वो 25-30 लीटर प्रतिदिन दूध वाली ऐसी बफेलोज नहीं है ली है। मैंने एक एवरेज buffalo का calculation किया है जो ज़्यादातर डेयरी फार्म में देखने को मिलती है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं उसके lactation की। तो ये इसका lactation जो है वो कितने दिन का रहेगा। तो मान ले कि वो आज बीआई है तो उसके 4 महीने बाद प्रेग्नेंट होगी, ठीक है। तो 4 महीने तो वही हो गए और 10.5 महीने का वो जो है प्रेगनेंसी पीरियड रहेगा, क्योंकि buffalo जो है 10.5 महीने बाद बच्चा देती है। तो 10.5 और 4 यानी कि 14.5 महीने का उसका पूरा बियात हो जाएगा, यानी कि टोटल 435 दिन का, अगर हम 30 दिन का महीना गिनेंगे तो 435 दिन जो है वो उसके lactation के हो जाएंगे। अब इसमें से milk में कितने दिन रहेगी और ड्राई में कितने दिन रहेगी वो भी हम निकाल लेते हैं। तो मान लीजिए वो 3 महीने लास्ट में ड्राई पीरियड में रहती है, तो उसमें से ये 3 महीने यानी कि 90 दिन अगर हम निकाल दें तीन चार सौ पैंतीस में से, तो 345 दिन यानी कि 11.5 महीने जो है वो मिल्किंग पीरियड में रहेगी। तो अब calculation ये भी कर लेते हैं कि इस 345 दिन में टोटल वो कितना दूध देने वाली है, ठीक है। तो मान लीजिए स्टार्टिंग में जो है ये buffalo पहला एक महीना अगर हम गिने इसका, ठीक है दोस्तों, तो एक महीने में मान लो कि वो खीस देगी, पूरा दूध तो चौदह लीटर स्टार्टिंग में तो देने लगेगी नहीं, चार पाँच दिन तक खींच देगी, फिर उसके दस पंद्रह दिन बाद वो पीक यील्ड पे आती है। तो वो शुरुआत के पहला महीना जो है वो हम चौदह लीटर के बजाय दस लीटर ही उसकी एवरेज हमें गिननी चाहिए। पर यहाँ पे अभी हम calculation में उसका मान लीजिए चौदह लीटर गिन के चलते हैं, बाद में लास्ट में जो है वो हम उसको calculation से सौ लीटर या सवा सौ लीटर दूध है वो निकाल देंगे। ठीक है, तो मान लीजिए शुरुआत के तीन महीने यानी कि नब्बे दिन होए वो चौदह लीटर दूध ये भैंस दे रही है, तो ये बारह सौ साठ लीटर दूध पहले तीन महीने का हो गया। उसके बाद मान लीजिए एक महीना इसने जो है वो बारह लीटर दूध दिया, यानी कि तीन सौ साठ लीटर दूध ये उस एक महीने का हो गया। अब चार महीने कंप्लीट हो चुके हैं और हमारी buffalo जो है वो प्रेग्नेंट हो चुके हैं, तो वो अब दूध जो है उसमें गिरावट आपको देखने को मिलेगी। और मान ले कि हर दो महीने, अब हर दो महीने में आपको दो लीटर दूध जो है वो इसका कम करते जाना है। तो साठ दिन नौ लीटर के हिसाब से गिन ले, उसके बाद के साठ दिन जो है वो सात लीटर हिसाब के हिसाब से गिन ले, उसके बाद के साठ दिन पाँच लीटर के हिसाब से, और आखिरी का डेढ़ महीना जो रहता है यानी कि पैंतालीस दिन वो हम चार लीटर प्रतिदिन के हिसाब से गिनेंगे। तो टोटल जो है ये सभी दिनों का अगर हम milk का टोटल करेंगे तो तीन हज़ार साठ लीटर दूध जो है एवरेज यहाँ पे होता है। ठीक है दोस्तों, तो इसका एक थंब रूल है जो मैंने स्टार्टिंग में आपको मैं कहा था कि थंब रूल बताऊंगा। तो थंब रूल ये है कि जो भी buffalo है वो अपने पीक यील्ड पे यानी कि सर्वाधिक दूध पे होती है, उसका पचास प्रतिशत दूध जो है वो आप लेके उसके lactation के दिन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको उसका lactation का टोटल milk मिल जाएगा। ठीक है, यानी कि 435 दिन है उसके lactation के, सर्वाधिक 14 लीटर दूध यहाँ पे है, तो उसको चौदह का आधा यानी कि सात लीटर, तो 435 को सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो तकरीबन तकरीबन जो है 350 लीटर दूध हो जाएगा। तुमने यहाँ जो calculation की है उस हिसाब से 360 लीटर आया है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये थंब रूल के हिसाब से अगर चलेंगे तो भी ये आप निकाल सकते हैं, और इस हिसाब से calculation करके भी, मैन्युअली calculation करके भी आप ये milk इसका निकाल सकते हैं। तो ये पूरे बियात का अगर मान लीजिए तीन हज़ार साठ लीटर दूध मिल रहा है और उसका रेट हम रिटेल में साठ रुपये प्रति लीटर के हिसाब से भी गिने तो एक लाख तिरासी हज़ार छः सौ रुपये का दूध होगा। अब दोस्तों ये रेट जो है वो अलग-अलग स्टेट वाइज अलग-अलग हो सकता है, पर मैंने यहाँ पे एक एवरेज रेट लगाया है साठ रुपये, क्योंकि buffalo के milk के आजकल जो है आसानी से अगर आप रिटेल में देंगे तो कहीं पे भी साठ रुपये आपको आसानी से मिल जाएंगे। कहीं कहीं पे पैंसठ, सत्तर या अस्सी रुपये तक ये रेट चला जाता है।
पर एवरेज जो है वो साठ रुपये आसानी से मिलते हैं। और अगर आप डेयरी में भी देंगे तो भी पचपन रुपये के आसपास यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो सिक्सटी रुपीज़ के हिसाब से अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो एक लाख तिरासी हज़ार छः सौ रुपये का जो है वो पूरे lactation का milk हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये तो हो गया मैं उसका कितने रुपए का दूध हमको मिला है वो। पर यहाँ पे हमने एक चीज़ जो है वो बात नहीं की है, वो है उसके कटड़े या कटड़ी का दूध। ठीक है कि उसको भी हमको दूध पिलाना है, तो वो हमने यहाँ पे बात इसलिए नहीं किया क्योंकि जितना दूध उसको पिलाएंगे उतना उसका ग्रोथ तो होने ही वाला है। तो वो उसको जब हम सेल करेंगे तब उसमें से हमको उतना बीस हज़ार या पंद्रह हज़ार का profit लेके उसको सेल कर देंगे। तो वो दूध इसीलिए मैंने यहाँ से जो है वो निकाला नहीं है। दूसरा कि जैसे कि मैंने बोला था कि सौ सवा सौ लीटर पहले महीने में कम दूध देगी, वो भी हमको निकालना है। पर दोस्तों पूरे lactation का अगर आप देखेंगे तो उसमें जो खाद वगैरह है, यानी कि उसके गोबर से जो देसी खाद मिलती है हमारे खेत के लिए, तो वो आप बाहर सेल कर देंगे तो उसके वो सौ सवा सौ लीटर दूध की प्राइस जो है वो आपको उसमें से पूरे lactation के गोबर से जो है वो निकल जाएगी आसानी से। तो वो भी हमने यहाँ पे निकाला नहीं है। तो ये टोटल दोस्तों हो गया milk का रेट कि इतने रुपए का हमको दूध एक lactation से मिल जाएगा। अब बात करते हैं कि उस पर खर्चा प्रतिदिन कितना आता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे मान ले कि हरा चारा, सूखा चारा, calcium, मिनरल्स और मेडिसिन वगैरह का खर्च प्रतिदिन का कितना आता है वो हम calculation करेंगे। तो यहाँ पे मान लीजिए कि 25 किलो उसको प्रतिदिन का इस buffalo को हरा चारा चाहिए और 8 केजी सूखा चारा चाहिए। अब ये दोस्तों उसके बॉडी वेट पे वैसे तो डिपेंड करता है और उसका पूरा calculation आता है, पर वो अगर अभी मैं यहाँ पे समझाने बैठूंगा तो बहुत ही लंबी वीडियो हो जाएंगी। तो उसके ऊपर अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बता दें, उसके लिए मैं एक अलग से जो है वो वीडियो बना दूंगा और अपलोड कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे मान लीजिए 25 किलो हरा चारा प्रतिदिन का उसको चाहिए और उसका एवरेज रेट हम दो रुपये पर केजी के हिसाब से चले तो भी पचास रुपये का हरा चारा हो गया। और आठ केजी सूखा चारा उसको प्रतिदिन हम खिलाते हैं और चार रुपये प्रति केजी के हिसाब से उसका रेट लगाते हैं तो बत्तीस रुपये प्रतिदिन उसका खर्चा आएगा। और अभी calcium जो है वो अगर हम मान ले सौ एम एल या अस्सी एम एल उसको देते हैं प्रतिदिन तो वो चौदह रुपये के आसपास आपका calcium हो जाएगा। मिनरल मिक्सचर अगर आप उसको दे रहे हैं तो दस रुपये जो है वो मिनरल मिक्सचर के प्रतिदिन उसमें खर्चा आ जाता है। तो और मेडिसिन और एआई वगैरह में खर्चा भी जो है वो आ जाता है। एआई तो हम लास्ट में करवाते हैं पर एक दो बार करवाना पड़ता है।
तो इन सब में भी खर्चा आता है और कभी कभार भैंस बीमार हुई तो मेडिसिन पे भी आता है। तो इसका हम पंद्रह रुपये प्रतिदिन के हिसाब से अगर ले ले तो ये सभी का मिला के जो है वो तकरीबन चालीस रुपये प्रतिदिन का खर्चा आ जाता है। तो चालीस और बयासी यानी कि टोटल जो है एक सौ बाईस रुपये जी, बयासी रुपये जो है इन दोनों के चारे के और ये कैल्शियम वगैरह के चालीस, तो प्रतिदिन इन सब का खर्चा आ गया। फीड को अभी हमने काउंट नहीं किया है, वो हम लास्ट में करेंगे। तो एक सौ बाईस रुपये और उसको चार सौ पैंतीस दिन का उसका पूरा ब्यात यानी कि टोटल तिरपन हज़ार और सत्तर रुपये जो है वो खर्चा आ जाएगा आपको इन सब पे। अब बात कर लेते हैं दाना मिश्रण यानी कि फीड की, तो उसका टोटल दूध जो है उसके आधा हमको फीड उसके दूध के लिए देना है। मान लीजिए यहाँ पे तीन हज़ार साठ लीटर दूध है तो पंद्रह सौ तीस के जी तो हमें फीड देना है उसके milk के लिए ही। अब दूसरा उसके एक्स्ट्रा फीड हमें उसके बॉडी वेट के लिए प्रतिदिन एक के जी देना होता है, पर अगर हम इस मात्रा में पूरी मात्रा में सूखा चारा हरा चारा खिलाते हैं और फीड भी जो है वो हम पूरा उसको अच्छी तरीके से जो है वो टाइम टू टाइम उसके milk के हिसाब से देते हैं और साथ ही में calcium मिनरल्स वगैरह भी देते रहते हैं, तो अलग से जो है वो एक के जी आपको खिलाने की ज़रूरत नहीं रहती स्टार्टिंग में। पर बाद में जब वो प्रेग्नेंट हो जाती है तब आपको प्रतिदिन एक के जी और लास्ट के तीन मंथ डेढ़ के जी भी आपको देना पड़ सकता है। तो उसका एवरेज अगर हम 320 दिन का प्रतिदिन एक के जी के हिसाब से भी गिने तो 320 और 1530 के जी उसके दूध के हिसाब से, तो टोटल यहाँ पे 1850 के जी जो है वो दाना मिश्रण यानी कि फीड हो गया। अब उसका एवरेज प्राइस अगर हम अट्ठाईस रुपये लेके भी चले तो भी इक्यावन हज़ार आठ सौ रुपये का वो पूरा खर्चा वो आ जाएगा। तो इक्यावन हज़ार आठ सौ दाने, दाना मिश्रण का और कैल्शियम वगैरह का और सूखे चारे हरे चारे का वो सब मिला के तिरपन हज़ार और सत्तर रुपये का वो खर्चा, तो टोटल एक लाख चार हज़ार आठ सौ सत्तर रुपये उसका पूरे lactation का खर्चा उस भैंस पे आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इसको अब आप जितने रुपए का दूध था उसमें से आप निकाल दे तो बचेंगे अठहत्तर हज़ार सात सौ तीस रुपये। तो ये हो गया आपका profit. ठीक है दोस्तों, तो ये पूरा profit हो जाता है। अब मान ले कि आपके यहाँ पे रेट ज़्यादा कम है तो वो आप calculation में जो जहाँ पे भी मैंने जो calculation किया है उस हिसाब से आप अपने हिसाब से आपके एरिया के हिसाब से वो डेटा एंटर करके पूरा जो है वो profit कितना होगा, कितना खर्चा आएगा वो निकाल सकते हैं आसानी से। और कहीं पे भी आपको अगर ना समझ में आए तो मुझे कमेंट भी कर देंगे तो भी मैं आपको उसका जवाब दे दूंगा।
तो ये तो बात हो गई कि अगर हम सभी चीज़ें बाहर से लेके आते खिलाते हैं तो, पर मान लीजिए कि सूखा चारा और हरा चारा हम अपने खेत पे लगा देते हैं, ठीक है, और जो कैल्शियम है उसको भी हम घर पे बना सकते हैं। तो उसका भी मैंने आपको एक formula बताया था, उसके लिए पूरी वीडियो बनाई थी, तो वो वीडियो आप अगर ने नहीं देखी अभी तक तो आप चैनल पे जाके वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो इसमें आपको बहुत ही कम रेट में, ना के बराबर रेट में जो है वो कैल्शियम मिल जाएगा, अलग से आपको कैल्शियम नहीं देना पड़ेगा। तो ठीक है दोस्तों, तो ये सब चीज़ें आप जो है बचत कर सकते हैं। तो मान लीजिए हरा चारा, सूखा चारा और कैल्शियम, इन सब पे अगर हमने बचत कर ली तो ये 97 रुपीज़ का प्रतिदिन का खर्चा हमारा बच जाएगा। और 435 दिन का अगर हम गिनेंगे तो बयालीस हज़ार एक सौ पंचानवे रुपये का खर्चा जो है वो हमारा बच जाएगा। तो टोटल profit हमें यहाँ पे एक लाख बीस हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये पूरे lactation में हो जाएगा। पर आप कहेंगे कि खेत पे तो भी तो खर्चा आता है, फर्टिलाइज़र वगैरह का, दवा वगैरह का। तो दोस्तों आप एक बार कटिंग वाली घास लगा दी तो उसमें आपको ज़्यादा कुछ खर्चा आएगा नहीं। उसमें आपको देसी खाद जो buffalo की है वो ही आप डालते रहे तो आपको उसमें मल्टीपल कटिंग जो है वो मिलते रहेंगे और आपका ना ही बीज का खर्चा दोबारा आने वाला है और ना ही रासायनिक खाद वगैरह का, ठीक है। तो उस पर ज़्यादा कुछ खर्चा आता नहीं है। तो ये कीमत जो हमने भैंस की दी थी वो तो हमको एक ही lactation में मिल जाएगी अगर हमारे घर पे हम हरा चारा और सूखा चारा लगाते हैं तो। अगर हम बाहर से खरीद के लाते हैं तो उस buffalo की कीमत का तकरीबन जो है वो 50% हमें मिल जाता है एक lactation में। 50 से 60% तक रिटर्न जो है वो भैंस हमें एक lactation में दे के जाती है अगर हम सब कुछ बाहर से भी लाते हैं तो। तो दोस्तों यहाँ आप एक सवाल करेंगे कि अगर इतना ही profit, इतना अच्छा profit एक ही buffalo से मिलता है तो सब लोग जो है ये डेयरी फार्म क्यों नहीं करते? ये बात गलत है कि इतना profit मिलता है और डेयरी फार्म लॉस में ही जाते हैं, ये भी लोग कहते हैं। पर दोस्तों मैंने जो यहाँ पे calculation की है, जो भी फॉर्मूले से calculation की है, वहाँ पे मैंने जो buffalo ली है वो एक दिन का 14 लीटर देगी ऐसी buffalo ली है, ना ही कि 4 या 5 लीटर एक टाइम का देगी, ठीक है। दूसरी चीज़ कि ये buffalo हमने 4 मंथ में प्रेग्नेंट हो जानी चाहिए, ये गिन के calculation की है। होता क्या है कि वो buffalo हम लेके आते हैं, ठीक से उसका हम मैनेजमेंट नहीं कर पाते, तो 7 8 9 महीने बाद प्रेग्नेंट होती है और फिर ड्राई पीरियड भी उतना ही लंबा हो जाता है, तो फिर हमें लॉस होने लगता है। तो ये भी चीज़ एक रीज़न है कि डेयरी फार्म लॉस में जाते हैं। तीसरी चीज़ कि यहाँ पे हमने ये नहीं गिना है कि जब भी हमारी buffalo बीमार होगी तब उसका दूध कम होगा और ख़ास करके अगर कोई गंभीर बीमारी हो गई तो पूरा lactation भी ख़राब हो सकता है। तो दोस्तों तो ऐसी चीज़ें जो है इसकी वजह से जो है वो डेयरी फार्म जो है वो लॉस में जाते हैं। पर इसका मतलब ये नहीं कि हर एक फार्म लॉस में ही जाएगा। अगर ऐसा होता तो ये बिज़नेस कब का बंद हो चुका होता, कोई डेयरी फार्म करता ही नहीं। आप देखेंगे कि आजकल 400-500 बफेलोज के भी फार्म चल रहे हैं, तो वो लॉस में तो नहीं चला रहे होंगे, कुछ तो बात होगी। तो वो है मैनेजमेंट और नॉलेज, तो वो आपको सीखना पड़ेगा, उस पर मेहनत करनी पड़ेगी। तो इसके लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।